Hello friends, welcome back to study with Tiwari channel. कैसे हो आप सब? तो आज हम इस वीडियो में क्रिया प्रकरण को फुल डिटेल से पढ़ेंगे। तो बच्चों, आप क्लास में लास्ट तक बने रहें। तो क्रिया होती क्या है बच्चों? क्रिया शब्द संस्कृत की मूल धातु क्री से बना है, जिसका अर्थ होता है करना। अर्थात किसी कार्य के करने या होने का बोध कराने वाले शब्द क्रिया कहलाते हैं। तो इसकी नॉर्मल सी डेफिनेशन है बच्चों कि क्रिया शब्द ऐसे पूछा जा सकता है कि संस्कृत की मूल धातु के साथ ना प्रत्यय का प्रयोग करने से किसका निर्माण होता है? तो किसका निर्माण होता है बच्चों? क्रिया का। तो इसकी डेफिनेशन सिंपल होगी, क्रिया मतलब करना, क्रय धातु से बना है तो क्रय का मीन क्या हुआ? करना। तो कार्य के करने का या होने का बोध जिसमें होता हो वह क्या कहलाती है? क्रिया। फॉर एग्जाम्पल के लिए पढ़ना, तो आपको पता होगा पढ़ धातु है और उसमें ना जोड़ देते हैं तो वो हिंदी की क्रिया बन जाती है, तो क्या बन गया? पढ़ना। अगला है इसमें हंसना, रोना, खाना, पीना, मरम्मत करना, घूमना, भौंकना, सोना इत्यादि क्रिया के एग्जाम्पल हैं। तो ये नॉर्मल सी है, और यदि इस स्लाइड से क्वेश्चन बनेगा तो यही बनेगा, क्रिया को परिभाषित करते कर, करते हुए इसके दो उदाहरण लिखिए। तो आई होप आपको ये समझ आया होगा इसकी डेफिनेशन क्या है क्या नहीं है। अगले स्लाइड में हम देखते हैं कामता प्रसाद गुरु के अनुसार क्रिया की डेफिनेशन क्या होगी। फिर इसमें देखेंगे हम क्रिया के कितने भागों में बांटा गया है, तो क्रिया को तीन भागों में बांटा गया है। तो आप लास्ट तक बने रहें और बच्चों बीच बीच में क्लास को आप शेयर भी कर दिया करें अपने फ्रेंड्स के साथ, जिससे वो भी इस क्लास को देख सकें, वंचित ना रह सकें। तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। आगे इसमें हम देखते हैं बच्चों पंडित कामता प्रसाद गुरु के अनुसार क्रिया की डेफिनेशन। जिस विकारी शब्द के प्रयोग से हम किसी वस्तु के विषय में विधान करते हैं क्रिया कहलाती है। फॉर एग्जाम्पल, कुत्ता भौंकता है, बच्चा रोता है, महेश पढ़ता है। तो इसमें एक मैंने नोट लिखा है, विशेष डाल के आप भी इसको नोट कर लें अपनी कॉपी में। संस्कृत की मूल धातु के साथ ना प्रत्यय का प्रयोग करने से क्रिया का निर्माण होता है। तो संस्कृत की मूल धातु के साथ किसका प्रयोग किया जाता है? ना प्रत्यय का, तब हिंदी में क्रिया शब्द का निर्माण होता है। जैसे हंस प्लस ना से हंसना, रो प्लस ना से रोना, खा खा प्लस ना से खाना। इस प्रकार से हम क्रिया का निर्माण कर सकते हैं। आगे देखते हैं इसमें क्रिया के प्रकार।
क्रिया के प्रकार। तो बच्चों, क्रिया को तीन भागों में बांटा गया है। तो मैंने यहाँ पर आपके लिए छोटी सी टेबल बनाई है, इसको आप अच्छे से पढ़ लें। बाद में हम इसकी एक एक क्रिया का फुल डिटेल से अध्ययन करेंगे, परिभाषा के साथ एंड उदाहरण देके। तो पहला है कर्म के आधार पर क्रिया के प्रकार। तो आपको पता होगा ये तो सिंपल है, अक्सर हम पढ़ते ही आए हैं इसको। कर्म के आधार पर क्रिया के दो प्रकार होते हैं, अकर्मक और सकर्मक। फिर अकर्मक के भी दो उप प्रकार हैं, पूर्व, पूर्ण अकर्मक और अपूर्ण अकर्मक। फिर आगे सकर्मक के भी दो प्रकार हैं, एक कर्मक और द्विकर्मक, जिसमें दो कर्म होते हैं, और एक कर्मक जिसमें एक कर्म होता है। फिर अगला है इसमें प्रयोग रचना के आधार पर क्रिया के प्रकार। तो प्रयोग रचना के आधार पर क्रिया के कितने प्रकार होते हैं बच्चों? आठ प्रकार। कौन कौन सी? पहली होती है सामान्य क्रिया, दूसरी होती है बच्चों संयुक्त क्रिया, तीसरी होती है पूर्वकालिक क्रिया, चौथी होती है प्रेरणार्थक क्रिया। इनको हम फुल डिटेल से पढ़ेंगे बच्चों, आप घबराएं नहीं। पांचवी होती है नाम धातु क्रिया, छठी होती है कृदंत क्रिया, सातवीं होती है सजातीय क्रिया और आठवीं होती है सहायक क्रिया। तो ये किसके आधार पर है यदि आपसे पूछा जाए तो प्रयोग या रचना के आधार पर। अगला है इसमें काल के आधार पर क्रिया के प्रकार। तो आपको पता होगा कि काल जो प्रकरण है हमारी रीठ में भी है, तो रीठ में हमेशा हर बार इसमें से क्वेश्चन पूछा जाता है काल से। इस बार भी 2021 में जो रीठ हुई है उसमें भी आया था। तो इसमें है, पहला है भूतकालिक क्रिया, दूसरी है इसमें वर्तमान कालिक क्रिया और भविष्यत कालिक। तो तीन प्रकार होते हैं काल के आधार पर। अब इसके भी प्रकार है, जैसे भूतकालिक क्रिया, इसके भी प्रकार होते हैं छह, छह, हाँ छह प्रकार होते हैं। देखो सामान्य भूतकाल, सामान्य वर्तमान काल, सामान्य भविष्यकाल, ये तो तीनों में आएगा सामान्य। लेकिन आपको ध्यान रखना है पूर्ण और अपूर्ण हमेशा किसमें आएगा? भूतकाल में। और संदिग्ध और हेतु हेतु मत और आसन, ये किसमें आएंगे? भूतकाल में। और वर्तमान काल में क्या आएगा? सामान्य आएगा। अब आपको, अब वर्तमान में हम कोई काम को करते हैं तो वो क्या पूर्ण होता है? वो तो चलता रहता है, तो पूर्ण तो इसमें होगा नहीं। तो इसमें क्या आएगा? सिर्फ और सिर्फ अपूर्ण। क्या आएगा बच्चों? अपूर्ण। तो अपूर्ण। फिर संदिग्ध, या हम संभावना भी नहीं कर सकते, सिर्फ हम क्या, हाँ दोनों कर सकते हैं वर्तमान काल में। आपको ऐसे याद रखना है कि भूतकाल में आएगा सिर्फ संदिग्ध, वर्तमान काल में आएंगे दोनों, संदिग्ध और संभाव, और भविष्यत काल में आएगा सिर्फ और सिर्फ संभाव।
और अज्ञार्थक क्रिया वर्तमान में। वर्तमान में कितने प्रकार हो गए? पांच। सामान्य, अपूर्ण, संदिग्ध, संभाव्य और अज्ञार्थक। भविष्यत, भविष्यतकालीन क्रिया, सामान्य भविष्यत काल, संभाव्य भविष्यत काल और अज्ञार्थक भविष्यत काल और हेतु हेतु मत भविष्यत काल। ये भी होता है एक हेतु हेतु मत का मतलब कारण बताना, कोई शर्त हो उसमें कंडीशन देगा आपको, वो होता है हेतु हेतु मत। जैसे यदि आप स्कूल आओगे तो मैं पढ़ाऊंगी, जैसे शर्त रखी जाती है इसमें, ये होता है हेतु हेतु मत। तो I hope आपको ये सेशन बहुत ही अच्छा लगा होगा। यदि आपको अच्छा लगा है तो कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर देना, जिससे मुझे भी मोटिवेट मिले। और बीच बीच में क्लास को आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी कर दिया करें। यदि आप न्यू सब्सक्राइबर हैं तो बेल आइकन को प्रेस करके बेल आइकन को प्रेस कर लें और न्यू नोटिफिकेशन जिससे आपको पहुंच सके। अन्य अन्य मित्रों को भी जोड़ लें इस क्लास से। तो बच्चों अगली जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें हम एक एक को एक एक क्रिया को अच्छे से डिटेल से पढ़ेंगे। अब इसमें आगे जो वीडियो आएगी उसमें हम पढ़ेंगे कर्म के आधार पर क्रिया के प्रकार, अकर्मक और सकर्मक, दोनों को फुल डिटेल से अच्छे से, क्योंकि यहाँ से रीट में और नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं के बच्चों को हमेशा क्वेश्चन आता है। तो आप इस क्लास को बड़े ध्यान से सुनेंगे और अपनी कॉपी में नोट डाउन करेंगे। फिर भी आपको कोई डाउट है या रह जाता है तो आप कमेंट बॉक्स में मेरे से पूछ सकते हो। तो क्लास से जुड़ने के लिए thank you so much guys and take care all of you. मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ज़रूर ध्यान रखने का रखना, क्योंकि कोरोना अब बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, तो इस इसको इसका भी ध्यान रखें। आप मास्क यदि कहीं जाना हो तो अपने सैनिटाइज़र और मास्क का प्रयोग ज़रूर करें, जिससे आप अपने स्वस्थ रह सकें। यदि कोरोना होने से आपको पता है पाँच दिन तो आपको फीवर रहेगा, तो पाँच दिन आपकी पढ़ाई में गैप आ जाएगा, इसलिए आप अपना ध्यान विशेष रूप से रखें, कहीं भी जाएं सुरक्षित रहें। ओके दोस्तों, bye bye, take care all of you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा। हम भी ईश्वर से ईश्वर से प्रार्थना करेंगे कि आप हमेशा खुश रहें।